डिफरेंशिएशन या Derivatives के बारे में बात कर रहे हैं आज। इसमें हम दो चीज़ें लेंगे, एक हम प्रोडक्ट रूल लेंगे, एक क्वोशेंट रूल लेंगे। उससे पहले थोड़े से एक दो और थ्योरम बता देता हूं जो हैंडी होंगे। जो डिफरेंशिएशन होता है d by d x constant function का, कोई एक कांस्टेंट फंक्शन है उसका होता है जीरो। जैसे d बाई डी एक्स आप करना चाहें फाइव का, तो ये आपका जीरो आएगा। इसी तरीके से अगर जैसे मान लीजिए आपका d बाई डी एक्स करना है और आपके पास फंक्शन है और यहाँ पर कोई कांस्टेंट है, तो आप क्या करेंगे, इसको कांस्टेंट को बाहर कर देंगे और d by d x of f x करेंगे। जैसे आपके पास एक फंक्शन है फाइव एक्स स्क्वायर, इसका d by d x करना है, तो क्या होगा, आप फाइव बाहर ले लेंगे और d by d x करेंगे एक्स स्क्वायर का, तो टू एक्स आएगा, एन एक्स की power n minus one five या टू और यहाँ पर एक्स, तो टेन एक्स आएगा इसका। अब आप देखिए, हम जो अगली चीज़ देखने वाले हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे सवालों में इसका उपयोग होने वाला है, जिसको हम कहते हैं प्रोडक्ट रूल। क्या है ये? प्रोडक्ट रूल है ये डिफरेंशिएशन का। मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा क्योंकि इसका जो डेरिवेशन है वो भी है, लेकिन आप इसको समझ जाएंगे जब हम क्वेश्चन करेंगे तो। तो इसमें आएगा d by d x. अब आपके पास दो फंक्शन है, एक एफ एक्स है और एक जी एक्स है। आपको डिफरेंशिएशन करना है और दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन है, तो इसका उत्तर क्या आएगा, इसको आप डायरेक्ट कैसे लिखेंगे, वो ऐसे लिखेंगे तो कि पहले आप पहले फंक्शन को बाहर निकाल देंगे, मतलब ये एफ एक्स को बाहर निकाल देंगे। अगली बार आप जी एक्स को बाहर निकाल देंगे, तो जब एफ एक्स को बाहर निकाला तो क्या बचता है, जी एक्स, तो d by d x of g x हो जाएगा। जब आपने जी एक्स को बाहर निकाला तो क्या बचा, एफ एक्स, तो d by d x of f x. इसी को हम प्रोडक्ट रूल कहते हैं। और प्रोडक्ट रूल का अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल बताऊं तो एग्जाम्पल से ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। अब आप देखिए, मैं कर रहा हूं x sin x को, हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है x sin x। तो इसमें एक फंक्शन एफ एक्स ये हो गया, एक फंक्शन जी एक्स ये हो गया। हमको इसका d by D x करना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, एफ एक्स, ये एफ एक्स है तो एक्स को बाहर निकाल दीजिए, ये एक्स हो गया आपका, एक्स को बाहर निकालिए, यही नीचे करते हैं, एक्स को बाहर निकालिए, एक्स हो गया, तो d by D x किसका होगा अब, इस साइन एक्स का।
प्लस, अब आप x बाहर ले चुके थे, अब साइन एक्स को बाहर लीजिए, यहाँ साइन एक्स हो गया, डी बाई डी एक्स किसका होगा, क्योंकि साइन एक्स को बाहर लिया तो एक्स बचा, ये एक्स हो गया, तो क्या बना एक्स। साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, ये हो गया कॉस एक्स, ये तो साइन एक्स है ही आपका यहाँ पर, और d by d x of x होता है वन, ओके, तो वन कर दीजिए इसको, वन को छोड़ दीजिए, x cos x plus sine x आ गया। तो इस तरीके से ये प्रोडक्ट रूल हम लगाते हैं। अगला जो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है जिसको हम बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे उस वो है क्वेश्चन रूल। क्या है क्वेश्चन रूल, या इसको आप ये समझते हैं कि डिवीजन रूल भी कहते हैं, C O C Q U O T I E N T, quotient rule है ये। इसमें क्या करेंगे, अगर आपके पास दो फंक्शन है, डी बाई डी एक्स आपको करना है, दो फंक्शन है, एक एफ एक्स है और ये डिवाइडेड बाय जी एक्स है, ऐसे करना है आपको, तब आप क्या करेंगे, तो उसका तरीका क्या है, देखिए सबसे पहले इस जी एक्स को देखिए, पहले जी एक्स का ही काम है, क्या करेंगे, इस जी एक्स को लीजिए और नीचे ले आइए और इसका स्क्वायर कर दीजिए, ये क्लियर हो गया। जी एक्स को उठाइए नीचे वाले को और इसका स्क्वायर कर दीजिए और इसी से शुरुआत करिए, जी एक्स को यहां लिखिए, ठीक। अब लगा दीजिए आप जो आपने सीखा था ना अभी, जो प्रोडक्ट रूल है वो करना है आपको, उस उसके हिसाब से करना है। कैसे, जी एक्स बाहर निकाला तो अंदर क्या होगा, d by d x of f x, और अब यहां माइनस आएगा, जैसे वहां आया था ना प्लस, यहां माइनस आएगा। अब बिल्कुल सेम चीज, क्योंकि जी एक्स बाहर निकाला था, इस बार एफ एक्स बाहर निकाल लेंगे और डी बाई डी एक्स जो बचता है अब जी एक्स हो जाएगा। क्लियर। नीचे वाला यहां आएगा, स्क्वायर करेंगे, फिर नीचे वाले से शुरुआत करेंगे और उसके बाद जो तरीका मैंने बताया वैसे ही कर लेंगे। मतलब जी एक्स का करेंगे तो d by d d by d x of f x हो जाएगा, फिर आपको पॉजिटिव नहीं यहाँ नेगेटिव साइन लेना है, फिर क्योंकि एफ एक्स का हो चुका है तो एफ एक्स बाहर लेके अब d by d x of g x कर देंगे। ओके, तो इसका भी एक हम एग्जाम्पल लेते हैं और आप समझ पाएंगे कि कैसे हम क्वेश्चन रूल लगाएंगे। तो इसमें हमारे पास पास जो क्वेश्चन है वो है आपका ई की पावर एक्स और वन प्लस साइन एक्स। अब इसका हमको डी बाई डी एक्स करना है, तो डी बाई डी एक्स ये हो गया, ये आपका हो गया एफ एक्स, ये आपका हो गया जी एक्स। तो मैंने आपको क्या बताया था, सबसे पहले यहां लाइए जी एक्स क्या वन प्लस साइन एक्स, इसको लीजिए और इसका स्क्वायर कर दीजिए, ठीक। ये इसी से शुरुआत करिए, यहां वन प्लस साइन एक्स लिखिए और डी बाई डी एक्स अब किसका करेंगे आप, ऊपर वाले का, ई की पावर एक्स का। अब ये तो हो चुका, माइनस लाइए, माइनस साइन लगेगा, अब ई की पावर एक्स यहाँ ले ले आइए और डी बाई डी एक्स आप कर दीजिए किसका, वन प्लस साइन एक्स का।
अब ये क्या होगा, one plus sine x, one plus sine x तो बाहर है ही, और e की पावर x का डिफरेंशिएशन तो e की पावर ई एक्स ही होता है, तो e की पावर x ई एक्स कर दीजिए, माइनस e की पावर x यहाँ रहेगा, और d by d x of one plus sine x, d by d x of one plus sine x का मतलब है d by d x of one plus d by d x of sine x, ऐसे कर सकते हैं। कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, d by d x sine x क्या होगा, साइन एक्स का माइ साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स कर लीजिए। अब यहाँ पर माइनस साइन है, नीचे का भी मैं लिखता हूँ, पहले ऊपर का बता देता हूँ आपको। इसको कैसे लिख सकते हैं, e की पावर x प्लस e की पावर x साइन एक्स और ये माइनस ई की पावर x कॉस एक्स। इसमें क्या करिए, e की पावर x यहाँ से दोनों को कॉमन भी ले सकते थे, तो ऐसे भी लिख सकते हैं e की power x one plus sine x minus cos x, और नीचे क्या है आपका वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर। तो ये आ जाएगा, ये आपका क्वेश्चन रूल हुआ। ठीक है, तो हमने आज क्या देखा, प्रोडक्ट रूल और क्वेश्चन रूल। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।